नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। uttar pradesh में विधानसभा चुनाव से ठीक कुछ महीने पहले ही आयकर विभाग की छापेमारी ने Akhilesh Yadav और Samajwadi Party के लिए मुश्किलें बढ़ा दी हैं, क्योंकि आयकर विभाग ने जो चार दिनों तक रेड की है उसमें बड़े खुलासे किए हैं। कई सौ करोड़ रुपए की टैक्स चोरी का आरोप Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav के करीबियों पर लगा है। आपको बता दें, ये छापेमारी बड़े पैमाने पर देश में अलग-अलग जगहों पर की गई, तीस ठिकानों पर ये छापेमारी की गई, जिसमें ये करोड़ों रुपए के टैक्स चोरी का खुलासा हुआ है। लेकिन इस खुलासे के बाद Samajwadi Party कितना बौखलाई हुई है, कितना तिलमिलाई हुई है, ये Jaya Bachchan के बयान से साफ तौर पर समझा जा सकता है। दरअसल Samajwadi Party की सांसद Jaya Bachchan, जो आजकल लगातार ईडी और सीबीआई पर सवाल खड़ा कर रही है, जो तमाम सवाल केंद्र सरकार पर उठा रही है, उन्होंने कहा है कि समाजवादी एक गरीब पार्टी है और गरीब लोगों पर छापेमारी क्यों? तो वो Samajwadi Party को गरीब बता रही हैं। लेकिन आपको ये बता दें कि Samajwadi Party वो रीजनल पार्टी है जिसकी सालाना जो कमाई है वो दरअसल रिकॉर्ड में है। क्या ही सबसे रिचेस्ट रीजनल पार्टी जो है वो Samajwadi Party है। अगर 2016 से 2017 की बात की जाए तो 321 करोड़ की इनकम जो है वो Samajwadi Party की ओर से की गई थी। इसके अलावा आपको बता दें, जिस तरीके से Samajwadi Party के शासन में uttar pradesh में सैफई महोत्सव हुए हैं और उसमें करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं, तमाम विदेशी और बॉलीवुड के कलाकारों को वहां बुलाया गया, वहां उन्होंने परफॉर्मेंस की, जितना करोड़ों रुपया वहां लगाया गया, क्या वो किसी गरीबी की निशानी है? बिल्कुल भी नहीं। तो यही वजह है कि अब Jaya Bachchan लगातार सवालों में घिरी हुई है। दरअसल जिस Samajwadi Party को वो गरीब बता रही हैं, आज उसी Samajwadi Party से जुड़े तमाम नेताओं के ठिकानों पर जब छापेमारी हो रही है तो ये करोड़ों रुपए के खुलासे हो रहे हैं कि किस तरीके से टैक्स चोरी की गई है, बड़े घोटाले किए गए हैं। और खुद आपको बता दें, Samajwadi Party के करीबियों ने ये माना है कि अड़सठ करोड़ रुपए का घपला उनके द्वारा किया गया है, खुद वो स्वीकार कर रहे हैं। और इस खुलासे के बाद आपको बता दें, BJP लगातार Samajwadi Party Akhilesh Yadav पर हमलावर है। इस बीच uttar pradesh BJP प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह का ट्वीट सामने आया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि सपा के नेताओं पर बलात्कार के बाद अब भ्रष्टाचार के भी आरोप सिद्ध हो रहे हैं। टोपी तो लाल थी ही, अब चेहरा भी डर से लाल होता नजर आ रहा है। तो इस तरीके से लगातार BJP हमलावर है, लेकिन सवाल यही है कि आखिर Jaya Bachchan इस तरीके की बयानबाजी क्यों कर रही है।
दरअसल हाल ही में Jaya Bachchan की बहू और एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय बच्चन को भी ईडी ने समन भेजा था। पनामा पेपर लीक मामले में ऐश्वर्या राय बच्चन से करीब छह घंटे तक ईडी ने पूछताछ की थी और यही वजह थी कि Jaya Bachchan संसद में भी बौखलाई। राज्यसभा में जिस तरीके का रवैया उन्होंने दिखाया, जिस तरीके से वो आपा खो बैठी और सरकार पर तमाम आरोप उनकी तरफ से लगाए गए। इतना ही नहीं, Jaya Bachchan से जब ईडी की कार्रवाई को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने ईडी की कार्रवाई का जो लिंक है वो सीधे uttar pradesh विधानसभा चुनाव से जोड़ दिया। Jaya Bachchan की ओर से कहा गया कि uttar pradesh में विधानसभा चुनाव हैं और यही वजह है कि ईडी अलग-अलग मामलों में इस तरीके से छापेमारी कर रही है। आयकर विभाग की छापेमारी uttar pradesh में चल रही है क्योंकि uttar pradesh में चुनाव है और BJP आयकर विभाग और ईडी का इस्तेमाल कर रही है। ये तमाम आरोप Jaya Bachchan की ओर से भी लगाए गए, लेकिन विपक्ष सेम स्क्रिप्ट पर काम करता है। जब भी कोई चुनाव होता है या उस दौरान कोई रेड होती है तो उन्हें चुनावों से जोड़कर देखा जाता है और इस तरीके से Jaya Bachchan भी अब सरकार पर हमलावर है। दरअसल Jaya Bachchan की ओर से Samajwadi Party के नेताओं और साथ ही जो तमाम उनसे जुड़े करीबी लोग हैं जिनके घर आयकर विभाग ने छापेमारी की है, जहां से करोड़ों रुपए बरामद किए गए हैं। तमाम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो है वो आयकर विभाग ने जब्त की है और लगातार छानबीन अभी भी जारी है। इस पूरी रेड को लेकर तिलमिलाई Jaya Bachchan ने ये कहा कि चुनाव आ रहे हैं इसलिए ये लोग टारगेट कर रहे हैं, ये लाल टोपियों से घबरा गए हैं, ये लाल टोपी ही इन लोगों को कटघरे में खड़ा करेगी। इस तरीके की बयानबाजी लगातार Jaya Bachchan की ओर से की जा रही है। लेकिन जिस तरीके से Jaya Bachchan का ये ताजा बयान सामने आया है कि Samajwadi Party गरीब है और गरीबों के घर छापेमारी क्यों, लेकिन सवाल यही है कि ये जो 800 करोड़ रुपए के टैक्स चोरी और घोटाले का खुलासा हो रहा है तो आखिर ये 800 करोड़ रुपए कहां से आ रहे हैं? खुद उनके ही करीबी जिनके आवास पर छापेमारी हुई है, जो कंस्ट्रक्शन कंपनियों से जुड़े मालिक हैं, वो खुद कह रहे हैं कि हाँ अड़सठ करोड़ रुपए का गबन हुआ है, अड़सठ करोड़ रुपए जो है वो अघोषित आय है। तो इस तरीके से जब खुलासे हो रहे हैं तो ऐसे में Jaya Bachchan का ये कहना कि Samajwadi Party गरीब है और गरीबों पर यह छापेमारी क्यों हो रही है, तो अपने आप में Samajwadi Party को बेनकाब करता है कि किस तरीके से कहीं ना कहीं चुनाव है, चुनावों में पैसा लगाना है और इस बीच आयकर विभाग की ये छापेमारी Samajwadi Party के लिए मुश्किलें बढ़ा रही हैं। Samajwadi Party ने जो अलग-अलग शेल कंपनियों के जरिए ये पैसा इकट्ठा किया था, और सिर्फ इतना ही नहीं, आपको ये भी बता दें कि आयकर विभाग ने खुलासा ये भी किया है कि कई Samajwadi Party के अकाउंट हैं जिनकी छानबीन फिलहाल आयकर विभाग कर रहा है, क्योंकि उनके लिंक भी इस पूरे मामले में मिले हैं। तो यही वजह है कि आयकर विभाग की ये रेड और इसमें ये बड़े खुलासे, जिसमें Samajwadi Party के प्रवक्ता Rajiv Rai हैं, इसके अलावा कई ऐसी कंपनियां हैं जिनके मालिक शामिल हैं और जो कि Akhilesh Yadav के करीबी भी हैं, उनके घरों पर भी छापेमारी की गई है। यही वजह है कि फिलहाल ये पूरी रेड Samajwadi Party और उनके नेताओं की टेंशन बढ़ा रही है और यही वजह है कि Samajwadi Party अब इस पूरी रेड को लेकर सरकार को घेर रही है। uttar pradesh में चुनाव हैं, वहां इस पूरे मामले को भुनाने की कोशिश कर रही है। वहां जनता को बार-बार ये कह रही है कि दरअसल ईडी और IT का इस्तेमाल केंद्र सरकार अपने फायदे के लिए कर रही है। तो ये तमाम चीजें हैं जो फिलहाल uttar pradesh में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर देखने को मिल रही है। लेकिन Jaya Bachchan का बौखलाना, Jaya Bachchan का इस तरीके से अचानक एक के बाद एक बयान देना जो वो लगातार ईडी और आयकर विभाग की इस छापेमारी को लेकर दे रही हैं। ऐश्वर्या राय पर पनामा पेपर लीक मामले में पूछताछ हुई और उसके बाद Jaya Bachchan का ये रौद्र रूप देखने को मिला, जहां वो संसद में BJP को शराब देती नजर आई कि BJP के बुरे दिन शुरू होने वाले हैं और आप विपक्षी दलों का गला घोट रहे हैं, संसद आप ही चलाइए। इस तरीके की बयानबाजी Samajwadi Party की सांसद Jaya Bachchan की ओर से की गई। इतना ही नहीं, विपक्ष को ये उनकी तरफ से कहा गया कि आप किसके सामने बीन बजा रही हैं, यानी सरकार के सामने बीन बजाने से कुछ नहीं होगा। इस तरीके की बयानबाजी Samajwadi Party की सांसद ने की। और Samajwadi Party की सांसद Jaya Bachchan, दरअसल मुद्दा ये था कि 12 सांसदों को राज्यसभा से निलंबित किया गया था। उनके जिस तरीके से दुर्व्यवहार उन्होंने वहां किया, इसके चलते उन्हें निलंबित किया गया। लेकिन इस मुद्दे पर बात करने के बजाय Jaya Bachchan का जो रूप देखने को मिला वो साफ तौर पर बयां कर रहा था कि बच्चन परिवार की मुश्किलें पनामा पेपर लीक मामले में बढ़ने वाली हैं। अब ऐश्वर्या राय बच्चन के बाद अमिताभ बच्चन से इस पूरे मामले में पूछताछ हो सकती है, जिस पर कई करोड़ रुपए के टैक्स चोरी के आरोप बच्चन परिवार पर लगे हैं। और खुलासा ये भी हुआ है कि खुद Jaya Bachchan जो हैं, जो Samajwadi Party को गरीब बता रही हैं, वो खुद किस तरीके से विदेशों में 4 कंपनियां चला रही हैं, जिसमें जो डायरेक्टर हैं वो अभिषेक बच्चन हैं, जो शेयर होल्डर हैं कंपनी की वो ऐश्वर्या राय बच्चन हैं, उनके जो परिवार है वो कंपनी में जो दूसरे पद हैं उन पर बैठा हुआ है। तो इस तरीके से इन कंपनियों के जरिए ये पैसों का गबन हो रहा है, इस तरीके से ये टैक्स चोरी की जा रही है, मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही है। और इस पूरे मामले में ही फिलहाल ईडी जो है वो छानबीन कर रही है पनामा पेपर लीक मामले में, जहां ऐश्वर्या राय बच्चन से पूछताछ हो चुकी है और माना जा रहा है कि उसके बाद अब अमिताभ बच्चन से भी पूछताछ हो सकती है। और उस बीच Jaya Bachchan का इस तरीके से तिलमिलाना, इसकी दो बड़ी वजह है। एक तरफ ऐश्वर्या राय बच्चन से ईडी की पूछताछ और दूसरी तरफ Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav के करीबियों पर आयकर विभाग की छापेमारी, जहां 30 ठिकानों पर छापेमारी हुई और खुलासा ये हुआ है कि करीब 800 करोड़ रुपए के टैक्स चोरी और घोटाला जो है वो Samajwadi Party के नेताओं और इन करीबियों के द्वारा किया गया है, जिसमें आयकर विभाग लगातार खुलासे कर रहा है। और सबसे बड़ा खुलासा ये है कि जो Jaya Bachchan Samajwadi Party को गरीब बता रही हैं, दरअसल उनके जो अकाउंट है, जो बैंक अकाउंट है, उनका लिंक इन तमाम कंपनियों से मिला है जो आयकर विभाग ने जिन पर रेड की है। तो फिलहाल यही वजह है कि Samajwadi Party तिलमिलाई हुई है। Akhilesh Yadav से लेकर अब Jaya Bachchan इस तरीके से सफाई पेश कर रही हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।